स्टूडेंट्स, बिगिनिंग फॉर Vikunj में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं क्लास नाइन्थ के chapter number three civics political science के chapter number three electoral politics के बारे में। ये इस चैप्टर का सेवेंथ पार्ट है। इससे पहले वाले जो पार्ट्स हैं उनमें हम काफी सारे जो टॉपिक्स हैं इस चैप्टर के डिस्कस कर चुके हैं कि इलेक्शन क्या है, नीड क्या है हमें इलेक्शन की, ठीक है। तो इलेक्शन का जो प्रोसेस है उसमें कौन कौन सी स्टेजेस आती हैं, लाइक किस तरीके से वोटर्स लिस्ट प्रिपेयर की जाती है, कैसे नॉमिनेशन फॉर्म्स फिल किए जाते हैं कैंडिडेट्स के द्वारा, क्लियर। तो उसके बाद क्या है, कौन कौन से जो चेंजेस है हमें इलेक्शंस में देखने को मिलते हैं, किस तरीके से रिजर्व्ड सीट्स हमारे इंडिया में क्या है एक ट्रेडिशन है वो रखा गया है, क्लियर। और वोटर जो पोलिंग डे है उस दिन क्या होता है और किस तरीके से नए नए स्लोगन्स क्या है जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो बनाती हैं वोटर्स को एक तरीके से अट्रैक्ट करने के लिए, electionCommission के द्वारा क्या कोड ऑफ कंडक्ट बनाए गए हैं जिनको कि फॉलो करना जरूरी है। तो ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे तो आप वो भी वीडियोस पहले देख लीजिए जिससे कि आपको chapter completely step by step समझ में आ सके। आज के हमारी वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के बारे में जो कि है what makes elections in India democratic. देखिए, जब भी बात आती है इलेक्शंस की तो कई बार हमने देखा, आप अपने पिछले चैप्टर्स चैप्टर्स में भी देख चुके होंगे कि किस तरीके से अलग-अलग कंट्रीज में क्या है बहुत सारी माल प्रैक्टिसेस यूज की जाती हैं, इनफेयर एक तरीके से ट्रिक्स यूज की जाती हैं, जिससे कि जो इलेक्शन का जो टाइम पीरियड है उस टाइम पीरियड पे क्या है पोलिंग बूथ चेंज कर दिए जाते हैं, ठीक है ना। जो electionCommission है वो इंडिपेंडेंट नहीं होते, उनके ऊपर गवर्नमेंट जो रूलिंग पार्टी है उसका कंट्रोल होता है। तो बहुत सारे अनफेयर मीन्स यूज किए जाते हैं जिसकी वजह से क्या है जो इलेक्शंस हैं उस पर असर देखने को हमें मिलता है। और हमें नहीं कह सकते कि जो इलेक्शंस कंडक्ट करवाए गए हैं वो सही तरीके से हुए हैं या नहीं हुए। तो वही सारी चीजें हम अपनी आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं कि कैसे हमें डिसाइड करेंगे कि जो इलेक्शन होते हैं ना वो डेमोक्रेटिक इलेक्शन है या फिर नहीं है, इस चीज को। और हम इंडिया में रह रहे हैं तो हम इंडिया की ही चीज को, इंडिया के ही कंटेक्स्ट में इस चीज को देखेंगे कि हमारे इंडिया में हम एक चीज कैसे बताएँगे कि जो इलेक्शन हो रहे हैं वो डेमोक्रेटिक है या फिर क्या है non democratic form of election है। तो अगर हम डेमोक्रेटिक इलेक्शंस की बात करें तो हमारे इंडिया में अगर हम देखें तो कई बार ये कहा जाता है, आप भी अपने आसपास सुनते होंगे कि इस बार इलेक्शन में ये गड़बड़ी थी, ईवीएम में मिस्टेक थी, ईवीएम मशीन खराब थी, ठीक है ना। या फिर जो पहले बैलेट पेपर से इसमें कहा जाता था बॉक्स के अंदर पहले से ही बहुत सारे बैलेट्स स्टैंप लगा के भर दिए गए थे जिससे कि पार्टी को क्या है ज्यादा वोट्स मिली है। तो ऐसे बहुत सारी जो शिकायतें हैं वो वोटर्स के द्वारा की जाती है और पार्टियों के द्वारा भी, पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा भी की जाती है कि जो इस बार का जो पोलिंग हुआ है वो गलत हुआ है, क्लियर। तो इस तरीके से क्या है बहुत सारी चीजें हमें देखने को मिलती हैं। तो अलग-अलग अनफेयर प्रैक्टिसेस हमें इलेक्शन के टाइम पीरियड पे देखी जाती है, जिनमें से कि कुछ कौन सी है कि कई बार क्या है जो वोटर्स लिस्ट बनाई जाती है उसमें कई सारे लोगों के नाम उसमें से काट दिए जाते हैं, अपने आप ही हटा दिए जाते हैं, और कुछ लोगों के नाम मल्टीपल टाइम्स उसमें आ जाते हैं और गलत लोगों के जो लोग हैं भी नहीं ना कई बार उनके नाम भी हमें वोटर्स लिस्ट में देखने को मिल जाते हैं। दैट मीन्स कि एक व्यक्ति के नाम पर अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग जगहों पर कई बार कई-कई वोट डाली जाती है। और यहाँ तक कि ये भी देखने को मिला है कि कई व्यक्ति तो ऐसे भी है जिनकी डेथ हो चुकी है लेकिन तब भी उनके नाम पर वोट डाली जाती है।
क्लियर है? तो ये एक बहुत ज़्यादा कॉमन हमें देखने को मिलता है। दूसरा आता है कि जो जो गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ है, जो ऑफिसर्स है ना, जो रूलिंग पार्टी है, वो उनका मिसयूज करती है। उन गवर्नमेंट ऑफिसर्स को यूज़ करती है अपने इलेक्शन के प्रमोशन के लिए, काम के लिए, इन सारी चीज़ों के लिए। नेक्स्ट है कि आपको पता है कि इलेक्शन के टाइम पीरियड पे कितना खर्चा करना है ना, वो भी एक तरीके से डिसाइडेड है। बट तब भी क्या है, बहुत ज़्यादा अंधाधुंध पैसा खर्च किया जाता है इलेक्शन कैंपेनिंग पे। और जो बड़ी बड़ी पार्टियाँ हैं, जो रिच कैंडिडेट्स हैं, वो बहुत ज़्यादा पैसा यूज़ करते हैं इलेक्शंस के, इलेक्शन कैंपेनिंग के टाइम पीरियड पर इलेक्शन को जीतने के लिए। ठीक है? और इसके अलावा क्या है, चुनाव के टाइम पीरियड पे बहुत ज़्यादा रिगिंग देखने को मिलती है, बहुत ज़्यादा जो पोलिंग डे होता है ना, उस दिन हमें बहुत ज़्यादा धांधलेबाजी देखने को मिलती है, चीटिंग्स लोग करते हैं बहुत ज़्यादा। तो ऐसा ऐसी कंप्लेंट्स हमें आसपास सुनने को मिलती है। ठीक है, जैसे बहुत सारी खबरें हम देखते हैं, टीवी के थ्रू देख सकते हो, है ना, न्यूज़पेपर्स में हमें पढ़ने को मिलता है कि इस, इस बार के जो इलेक्शन हुए हैं वो सही तरीके से नहीं हुए। अगर ऐसे ही इलेक्शन होंगे तो आपको क्या लगता है कि इलेक्शन इलेक्शन करवाने का मोटो फुलफिल होगा या फिर नहीं होगा? लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल आता है कि क्या सिर्फ़ चीटिंग के बल पर ही कोई भी पार्टी चुनाव जीतकर आ सकती है क्या, अगर लोगों का सपोर्ट ना मिले तो? क्या चीटिंग्स इतनी ज़्यादा है कि सिर्फ़ चीटिंग के थ्रू ही जीता जा सकता है? तो एक बहुत बड़ा सवाल है। तो इसी चीज़ को हम ध्यान में रखकर हम आगे देखने वाले हैं कि हम ये कैसे डिसाइड करें कि जो इलेक्शन हुए हैं वो फ्री एंड फेयर हुए हैं या फिर नहीं हुए। तो इसको चेक करने के लिए कुछ एक तरीके हैं। सबसे पहली चीज़ तो है, पहला तरीका तो क्या है, आपके सामने फ्लो चार्ट में दिखाया है मैंने कि इलेक्शन कंडक्ट करवा कौन रहा है ना वो, दैट मीन्स कि जो electionCommission, अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो क्या वो इंडिपेंडेंट electionCommission अपना काम इंडिपेंडेंटली कर पा रहा है या फिर नहीं कर पा रहा है, फिर उसके ऊपर किसी का कंट्रोल है। दूसरी चीज है पॉपुलर पार्टिसिपेशन, कि लोग कितना बढ़ चढ़कर इलेक्शंस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है एक्सेप्टेंस ऑफ इलेक्शन आउटकम, कि जो भी इलेक्शंस के रिजल्ट आ रहे हैं उसको किस तरीके से एक्सेप्ट किया भी जा रहा है या फिर नहीं किया जा रहा। और लास्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि चैलेंजेस कौन कौन से फेस करने पड़ते हैं फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाने के लिए। क्या क्या चैलेंजेस हमारे सामने, हमारे कंट्री के सामने, हमारे electionCommission के सामने या पॉलिटिकल पार्टीज के सामने हैं, जिससे कि क्या है फ्री एंड फेयर मैनर में इलेक्शन करवाए जा सके। तो वन बाय वन हम इनके बारे में देखेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं इंडिपेंडेंट electionCommission की अगर मैं बात करूँ तो अगर मैं सिंपली कहूँ, ठीक है ना, कि ये देखने के लिए कि इलेक्शंस कितने ज्यादा सही तरीके से हुए हैं, आपको सबसे पहले ये देखना होगा कि इलेक्शन कंडक्ट कौन करवा रहा है, ठीक है ना, और उसके ऊपर गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल है नहीं है, कहीं गवर्नमेंट उसको ऑपरेट तो नहीं कर रही है, फिर रूलिंग पार्टी का उसके ऊपर प्रेशर तो नहीं है, तो ये सारी चीजें। नेक्स्ट है कि क्या उसके पास इनफ पावर है इतनी ज्यादा कि वो कंडक्ट करवा सके फ्री एंड फेयर इलेक्शन या फिर नहीं, ठीक है। तो ये कुछ एक सवाल है जिनके कि जवाब बहुत जरूरी है ये चेक करने के लिए कि हमारे कंट्री में इलेक्शंस कैसे कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। तो हमारे कंट्री की अगर हम बात करें, अगर इंडिया की, तो इंडिया में जो इलेक्शन कंडक्ट करवाए जाते हैं वो किसके द्वारा करवाए जाते हैं? electionCommission ईसी के द्वारा कराए जाते हैं, जो कि एक इंडिपेंडेंट एंड वेरी पावरफुल और कह सकते हो एक ग्रुप है, एक संगठन है, या फिर एक कह सकते हो एक बॉडी है जो कि इलेक्शन कंडक्ट करवाती है।
इसके लिए क्या है, इसके क्या किए जाते हैं, एक हेड डिसाइड किए जाते हैं जिसको हम चीफ electioncommissioner कहते हैं, जिनको कि अपॉइंट करने का काम होता है the president of India. That means कि इनको अपॉइंट करते हैं इंडिया के प्रेसिडेंट। ये ध्यान रखना कि electioncommissioner को कौन अपॉइंट करता है, चीफ electioncommissioner को प्रेसिडेंट। बस प्रेसिडेंट का काम उनको इलेक्ट करना, उसके बाद उनका कोई काम नहीं होता। फिर चीफ electioncommissioner इंडिपेंडेंटली काम करते हैं, उनको अपने हर काम के लिए प्रेसिडेंट को आंसरेबल होना जरूरी नहीं होता, ठीक है। और रूलिंग पार्टी तक भी उनको हटा नहीं सकती चीफ electioncommissioner को, अगर उनसे कोई प्रॉब्लम है तो उनको हटाना, ये कह सकते हो आप, आसान नहीं होता। इसी के साथ क्या है, कुछ एक पावर्स हमारे कंट्री में electioncommissioner को दी गई है, electionCommission को दी गई है, जो जिनका कि यूज वो अपने इलेक्शन के टाइम पीरियड पर करते हैं। और वर्ल्ड में ऐसे बहुत ही रेयर केस हैं, बहुत ही रेयर ऐसे electionCommission है, चुनाव आयोग है, जिनको इतनी पावर दी गई है। तो उनकी कौन कौन सी पावर्स हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहली चीज तो क्या है, एक तरीके से क्या दिया गया उनको कि हमारे यहाँ पे जो electionCommission है, जो चुनाव आयोग है, वो जितने भी जो बड़े बड़े डिसीजन है ना, वो सारे इलेक्शन से रिलेटेड वो लेते हैं। कब से लेकर कब तक, जिस दिन इलेक्शन का अनाउंसमेंट कर दिया जाता है, ठीक है ना, तो वो सारी चीजें, और जब तक के रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो जाते, सब कुछ देखना, चेक करना electionCommission का काम होता है। इलेक्शन कब होंगे, किस तरीके से, जो क्या नाम है, एक तरीके से जहाँ इलेक्शन होने हैं वहाँ जाके पहले सर्वे करना कि इलेक्शन करवाए भी जा सकते हैं फिर नहीं करवाए जा सकते। जैसे हमने पेंडेमिक के टाइम पीरियड पे जाके देखा कि वहाँ पर इलेक्शन हो सकते हैं नहीं हो सकते, वो चेक करना, सेंटर्स कहाँ कहाँ पे इलेक्शन के जो पोलिंग बूथ बनाए गए हैं वहाँ पर सही तरीके से इलेक्शन हो रहे हैं या नहीं हो रहे, तो वो सब चेक किया जाता है, ईवीएम मशीन सही है फिर नहीं है, सब कुछ। नेक्स्ट है implements the code of conduct and punishes. देखिए आपको पता है कुछ कोड ऑफ कंडक्ट बनाए गए हैं जिसका कि पालन करना जरूरी है सभी पॉलिटिकल पार्टी और कैंडिडेट के लिए। तो electionCommission ये देखता है कि अगर कोई पॉलिंग, अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी या कैंडिडेट उनको फॉलो नहीं कर रहा तो उनको उसके लिए सजा दी जाती है। अगर कोई भी उन कानूनों को तोड़ता है तो, उन लॉज को तोड़ता है तो उनको उसके लिए सजा दी जाती है। तीसरी सबसे बड़ी पावर यहाँ पर आ जाती है कि electionCommission क्या है, जो इलेक्शन का जो टाइम पीरियड है वो उसमें वो ऑर्डर देता है कि कुछ गाइडलाइंस फॉलो करनी जरूरी है सभी पॉलिटिकल पार्टी और रूलिंग पार्टी और कैंडिडेट्स को, जिसमें कि ये देखा जाता है कि कोई भी गवर्नमेंटल पावर जो मिसयूज ना करे किसी भी अपनी पावर का कोई भी गवर्नमेंट बॉडी, और इसके अलावा जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं उनका ट्रांसफर कोई भी रूलिंग पार्टी नहीं कर सकती unnecessarily without the permission of electionCommission, ठीक है। और इलेक्शन के टाइम पीरियड पे आपने देखा होगा टीचर्स की ड्यूटी लगाई जाती है और भी कुछ गवर्नमेंट ऑफिसर्स की ड्यूटी लगाई जाती है। तो उस टाइम पीरियड पे जब लोगों की, जिन ऑफिसर्स की ड्यूटी लगाई जाती है ना, तो वो गवर्नमेंट ऑफिसर्स electionCommission को आंसरेबल होंगे अपने काम के लिए। उन पर उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का जिसके लिए वो पहले काम कर रहे थे उनका कोई कंट्रोल नहीं होता। उस टाइम पीरियड पे सिर्फ वो electionCommission के कंट्रोल में होते हैं, ना कि सरकार के कंट्रोल में होते हैं, ठीक है ना।
और इन सारे अधिकार मतलब ये कह सकती हो कि पावर्स के बाद अगर तब भी electionCommission को कहीं पर एक कंप्लेन मिलती है कि इलेक्शन सही तरीके से नहीं हुए, वहाँ पर चीटिंग्स हुई हैं, कुछ भी ऐसा हुआ है, तो वो दोबारा से ऑर्डर दे सकता है रीपोल कराने का कि यहाँ पर क्या है दोबारा से चुनाव करवाए जाएँगे। तो आप ये देख सकते हो कि इतनी सारी चीजें, इतनी सारी इंडिपेंडेंट पावर देने के बाद क्या हमें कह सकते हैं कि electionCommission के पास पावर नहीं है, फिर वो इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर रहा? ऐसा नहीं है। क्लियर? तो इसके साथ समझ में आया कि किस तरीके से हमारे इंडिया में electionCommission जो है वो अपना काम करता है। अब नेक्स्ट तरीका है ये चेक करने का कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर है या फिर नहीं, वो है पॉपुलर पार्टिसिपेशन, कि लोग इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे। तो इसके लिए क्या है, हम ये देखते हैं कि लोग कितना बढ़ चढ़कर वोट डालने आते हैं। आपने देखा है हर बार क्या है, वोटिंग जो परसेंटेज है वो चेक किया जाता है कि इस बार कितने लोगों ने वोट डाली है, उसको हम बोलते हैं टर्नआउट फिगर। तो टर्नआउट फिगर का अगर हम यूज देखें तो आपके सामने देखें, मैंने यहाँ पर ना फ्लो चार्ट्स में आपको दिखा दूँगी कि जो आपकी बुक में आपके ग्राफ बनाकर दिखाए गए हैं, पाई चार्ट है, बार ग्राफ है, तो उनके थ्रू आपको दिख जाएगा। आप देख सकते हो हर एक उसका कि किस तरीके से हमारे का-, अब मैं कंपैरेटिवली बता रही हूँ, यूके एंड इंडिया का आप देख रहे हो यहाँ पर कि पिछले 50 सालों में कंपैरिजन देखें तो यूके या फिर यूरोप में या फिर नॉर्थ अमेरिका में जो परसेंटेज है वो काफी ज्यादा गिरता हुआ दिखाई दे रहा है वोटर्स का, कि लोग क्या है धीरे धीरे वोटिंग सिस्टम में बिलीव उनका कम होता जा रहा है, ठीक है। और लेकिन इंडिया में अगर हम कहें तो ये ना तो गिरा है, ये स्टेबल है, या फिर ये कह सकते हैं थोड़ा बहुत बढ़ा है, ठीक है ना। तो ये कह सकते हैं कि लोगों का जो वोटिंग है उस पर ये कह सकते हो बिलीव बढ़ा है और जो एलिजिबल वोटर्स हैं वो वोट डालने जाते हैं, बट फिर भी परसेंटेज काफी कम है। आप देखते होंगे कि अराउंड 60 या 65 या फिर 66 और कई जगहों पर तो सिर्फ 50% लोग ही जो एलिजिबल वोटर्स हैं वो भी सिर्फ 50% लोग ही वोट डालते हैं। क्लियर? नेक्स्ट आता है चेक करने का तरीका कि कौन-कौन से सोशल ग्रुप्स इलेक्शन में वोट डालने जाते हैं फिर पार्टिसिपेट करते हैं। अगर मैं इंडिया में कहूँ तो अधिकतर जो परसेंटेज हमें देखने को मिलता है जो लोग वोट डालते हैं उसमें पुअर, इलिटरेट एंड अनप्रिविलेज्ड लोग हैं जो वोट डालते हैं। अधिकतर जो बड़ा सेक्शन है वो इन्हीं का है। जो रिच हैं वो वोट कम डालते हैं, क्योंकि जो ये पुअर और इलिटरेट और अनप्रिविलेज्ड लोग हैं इनको ये लगता है कि अगर हम वोट डालेंगे तो हो सकता है कि कहीं ना कहीं हमारे लिए सरकार हमारी तरफ ध्यान दे और हमारे लिए कुछ पॉलिसीज वगैरह सही तरीके से बना सके, ठीक है ना। बट यूएसए में इसका उल्टा है। यूएसए में जो गरीब लोग हैं, अफ्रीकन है, अफ्रीकन अमेरिकन हैं या फिर हिस्पैनिक्स हैं, वो कम वोट डालते हैं एज कंपेयर टू रिच के। वहाँ पर अधिकतर रिच और व्हाइट लोग वोट ज्यादा डालते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चीज आती है कि कुछ कई बार हमें देखते हैं कि लोगों को वोटिंग पे बिलीव ही नहीं है, उनको ये लगता है कि वोट डालो ना डालो कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई बदलाव तो आना नहीं है, सारी पार्टियाँ एक जैसी हैं। कई बार एक मुहावरा हमारे यहाँ बहुत ज्यादा पॉपुलर है, कहा जाता है कि सब वो वाली बात है कि चोर चोर मोसेरे भाई है, कि हर पार्टियाँ किसी भी पार्टी को ले आओ, किसी भी लीडर को ले आओ, सभी क्या करते हैं, चीटिंग ही करते हैं, कोई जनता के भले के लिए काम नहीं कर रहा है। तो इसी तरीके से क्या है, हमें एक डिफरेंस देखने को मिलता है कि आप देख सकते हो इसमें पाई चार्ट आपको दिखाया है कि कितने परसेंट लोग हैं जिनको ये लगता है कि वोट डालने का कोई फायदा नहीं है। इसमें फिर भी 67% परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको ये लगता है कि अगर हम वोट डालेंगे, कॉमन लोग ऐसे हैं हमारे इंडिया में, उससे क्या कर पाएँगे, वो पॉलिटिकल पार्टीज पे प्रेशर बना पाएँगे, जिससे कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके लिए उनकी फेवरेबल पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स बना पाए, जिससे कि वो कंट्री को सही तरीके से चलाने में हेल्प कर सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट हमारी चीज आती है कि participated in election related activities. अब आप देखते होंगे बहुत सारे लोग बढ़ चढ़ के रैलियों में पार्टिसिपेट करना करने जाते हैं, है ना, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टियों के मेंबर बन जाते हैं। पिछले कई सालों में, अराउंड पचास सालों में ये भी चेंज एक देखने को मिला है कि लोगों ने क्या है बढ़ चढ़कर इलेक्शंस में पार्टिसिपेट, इलेक्शन कैंपेनिंग जो एक्टिविटीज है उनमें पार्टिसिपेट करना शुरू किया है। That means कि कुछ हद तक इंडिया में जो इलेक्शन है उस पर लोगों का जो बिलीफ सिस्टम है वो थोड़ा सा बढ़ा है। ठीक है, तो ये कुछ तरीके हैं जिससे कि हम देख सकते हैं कि जो इलेक्शन है वो कहीं ना कहीं फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो रहे हैं, तभी ये चेंजेस हमें पॉजिटिव देखने को मिले हैं। देखिए नेगेटिव एंड पॉजिटिव तो हर चीज के होते हैं। I hope so कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। So thanks for watching and good luck student. Please video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।